Hello students, welcome back to my channel. आज मैं आपको D.A.V Class 7 Social Science के Chapter-17 Major Religions का सॉल्यूशन देने वाला हूँ। स्टूडेंट्स, इससे पहले मैंने इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन वीडियो बना दिया है। यदि आपने इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दिया गया है, एक्सप्लेनेशन वीडियो को जरूर से जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि मैंने उस वीडियो में पूरे चैप्टर को डिटेल में समझाया है। ओके, एक एक चीज़ मैंने वहाँ पर डिस्कस किया था। एक्सप्लेनेशन वीडियो को जरूर से जरूर देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, वीडियो आई बटन पे है। ओके, आज मैं आपको इस तरह का सोल्यूशन देने वाला हूँ। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारे पास आता है tick the correct option. Who among the following was not a Sufi saint. निम्न में से कौन सूफी सेंट नहीं थे? तो Amir Khusro, option number D. And है in which religion pilgrimage to Hajj is practised. किस रिलीजन में हज को प्रैक्टिस किया जाता है? तो इसका आंसर होगा students option number B, Islam. C three है the Bhakti movement originated in. Bhakti movement originate हुआ था साउथ इंडिया में, ऑप्शन नंबर सी। फोर्थ है Bhakti saints do not oppose communal harmony. Bhakti saints communal harmony का अपोज नहीं करते हैं। फोर, अ, फिफ्थ है who constructed the Akal Takht near the Golden Temple. किसने अकल तख्त को बन-, कंस्ट्रक्ट किया था गोल्डन टेम्पल के नियर में? तो इसका आंसर होगा गुरु हरगोबिंद। स्टूडेंट्स, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके और प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे एजुकेशनल वीडियोस लाता रहता हूँ। B, fill in the blanks. The founder of Islam Prophet Muhammad was born in Makkah in 570 C. जो फाउंडर थे इस्लाम के प्रॉफिट मोहम्मद, इनका जन्म मक्का में हुआ था 570 सी में। सिखिज्म जो है ये गुरु शिष्य ट्रेडिशन पे बेस्ड है। गुरुद्वारा हरमिंदर साहिब अमृतसर में सिचुएटेड है। रामानंद जो है ये भक्ति के आइडियाज़ को नॉर्थ में ले गए थे। Alvars worshipped Vishnu and Nayanars worship Shiva. Alvars जो थे ये विष्णु को वर्शिप करते थे, विष्णु की पूजा करते थे, और नयनार्स जो थे ये शिव की पूजा करते थे। स्टूडेंट्स, इसका एक्सप्लेनेशन वीडियो आप लोग जरूर से जरूर देख लीजिएगा। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि S.St के सारे चैप्टर्स के वीडियोस आपको मिल जाएंगे। नीचे प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, explanation and solution both. Okay, नीचे प्लेलिस्ट का लिंक दिया है तो आप लोग प्लेलिस्ट को जरूर से जरूर चेक कर लीजिएगा। ठीक है, सारे चैप्टर का explanation and solution video upload है। स्टूडेंट्स, आप लोग मेरे एक्सप्लेनेशन वीडियो जरूर देखा कीजिए, क्योंकि मैंने, मैं किसी भी चैप्टर को अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूँ, उसके बाद उसका सॉल्यूशन भी अलग से वीडियो बना करके दे देता हूँ। अब नेक्स्ट है मैच द फॉलोइंग। आदि ग्रंथ Sikhism, Bhakti movement medieval period, Sheikh Salim Chishti Sufism, Kabir Hindu Muslim unity, the Quran Islam. D है answer the following questions in brief. How did the city of Amritsar take its name? Amritsar अपने नाम को किस प्रकार से लिया और किसने गुरुद्वारा हरमिंदर साहिब को बनवाया था, उसके, अ, मतलब कि गुरुद्वारा हरमिंदर साहिब को किसने बनवाया था। ओके, चलिए हम लोग इसका सॉल्यूशन देखते हैं स्टूडेंट्स, मतलब कि डी का। ठीक है, Guru Gobind sorry Guru Ram dug the holy tank known as Amritsar. Guru Ram ने जो है ये होली टैंक को डग किया था, जिसका नाम अमृतसर है। जो सिटी जो है ये उन्हीं के नाम से, नाम पे पड़ा है। ओके, गुरु अर्जुन देव जो है इन्होंने गुरुद्वारा हरमिंदर साहिब को बनवाया था। गुरु अर्जुन देव, इसका नाम आप लोग हमेशा याद रखिएगा, Guru Arjan Dev. When did Prophet Muhammad attain revelation and how? कब प्रॉफेट मोहम्मद ने रिवेलेशन को, रिवेलेशन को अटेन किया और किस प्रकार से? तो 40 के एज में इन्होंने लाइट ऑफ विजडम को प्राप्त किया, रिवेलेशन को प्राप्त किया, जब वो न-, मक्का के नियर में एक केव में मेडिटेट कर रहे होते हैं और अपने आप को प्रॉफिट ऑफ अल्लाह के नाम से उन्होंने डिक्लेयर कर दिया अपने खुद को। What was the way to realise God according to Guru Nanak? God को रियलाइज करने का कौन सा वे है गुरु नानक के according? He propagated that to be one with God, one has to be egoless and denounce lust for worldly pleasures. He believed in Nirakar Brahma or God. For him, Ram and Rahim were the same. Fourth, give the meaning of bhakti and name four prominent bhakti saints. हम लोगों को भक्ति का मीनिंग बताना है और फोर प्रोमिनेंट भक्ति सेंट्स के नाम लिखने हैं। तो भक्ति का मतलब होता है कंप्लीट सबमिशन और डिवोशन गॉड को। मीरा, चैतन्य महाप्रभु, तुलसीदास और सूरदास जो है ये कुछ प्रोमिनेंट भक्ति सेंट्स हैं।
फिफ्थ है state the practices of Sufis which are similar to Hinduism और बुद्धिज्म। हम लोगों को सूफीज के प्रैक्टिसेस को यहाँ पर लिखना है जो कि हिंदुइज्म और बुद्धिज्म से, उनके प्रैक्टिसेस से रिलेटेड है, बोल सकते सिमिलर है, ठीक है। कुछ प्रैक्टिसेस जो कि हिंदुइज्म से रिलेटेड है और बुद्धिज्म से है वो है penance, fasting, pranayama, good deeds and belief in equality among all, बिना किसी डिस्टिंक्शन, कलर, कास्ट और क्रीड के। पहले तो पिनेंस हो गया, उसके बाद फास्टिंग हो गया, प्राणायाम हो गया, ठीक है। सभी के बीच में इक्वालिटी का आ, कोई भेदभाव नहीं करना, डिस्टिंक्शन नहीं करना चाहिए, अंतर नहीं करना चाहिए कास्ट, कलर और क्रीड को लेकर के। Explain, sorry, answer the following questions. Explain the teaching of Islam with special reference to its principle. हम लोगों को इस्लाम की टीचिंग्स को एक्सप्लेन करना है उसके प्रिंसिपल्स के रेफरेंस के साथ। तो सबसे पहला है सभी मुस्लिम को वननेस ऑफ गॉड को मानना चाहिए, जो कि है अल्लाह और मोहम्मद को उनके अर्थ में उनके प्रॉफिट के रूप में। दूसरा है सभी मुस्लिम्स को पांच बार डेली प्रेयर ऑफर करने चाहिए और फ्राइडे को मस्जिद में जाकर के दूसरों के साथ मिल करके प्रेयर ऑफर करना चाहिए। सभी को पुअर को दान देना चाहिए। सभी मुस्लिम को रमज़ान के दौरान, ठीक है, रोज़ा रखना चाहिए। यदि पॉसिबल हो तो सभी को एक बार कम से कम हज में जाना चाहिए, मक्का में, ठीक है, अपनी पूरी ज़िंदगी में कम से कम एक बार जाना चाहिए। सेकंड है mention the features of Islam that make it human religion. हम लोगों को इस्लाम के फीचर्स को यहाँ पर मेंशन करना है जो कि उसे एक ह्यूमन रिलीजन बना, बना देता है। जो फीचर्स है इस्लाम के जो कि उसे ह्यूमन रिलीजन बता देते हैं वो है इस्लाम जो है इन्होंने आइडल वर्शिप को ये रिजेक्ट करते हैं, ठीक है, और रिचुअल्स को इलेबोरेट, इलेबोरेट करते हैं। ये इस चीज़ का प्रचार करते हैं कि अल्लाह जो है ये हमें बैड डीड्स के लिए पनिश करता है और हम लोगों को गुड डीड्स के लिए रिवार्ड देता है। इन्होंने कॉन्सेप्ट ऑफ इक्वालिटी का भी प्रचार किया। पुअर्स को दान देने में ये एम्फेसिस देते हैं। थर्ड है explain the contribution of Guru Tegh Bahadur and Guru Gobind Singh to Sikhism. Guru Tegh Bahadur fought against the oppression by the Mughals. He inculcated courage among the Sikhs to fight against the atrocities of Mughal rulers. B. Guru Gobind Singh gave impetus to the Sikh movement which culminated in the constitution of the Khalsa Panth at Anandpur, popularly known as Takht Sri Kesgarh Sahib, in 1699. Thus, the community of Sikhs called Khalsa Panth became a political entity.
State the importance of Bhakti movement in reforming and uniting the Indian society. The Hindu society had been a prey to many evils such as caste system, inequality, superstitions, narrow-mindedness. The Bhakti movement tried to reform the Hindu society by eliminating these evils. For this, the Bhakti servants did, not, uh, did a lot of work. They condemned rigidities of the casteism and taught lessons of love, devotion and equality. All over India, they used local languages to preach their messages. They discarded rituals and sacrifice to create oneness with God. They described all the kinds of discrimination based on religions. They opposed the caste system, superstitions and narrow-mindedness. They encouraged religious tolerance. Kabir and Nanak, the popular Bhakti saints, strongly preached Hindu-Muslim unity. Fifth, enlist the similarities between Islam and Sikhism. The similarities between Islam and Sikhism, most both laid emphasis on one God or Almighty. Both believed in equality and rejected all kinds of discrimination based on caste, religion or wealth. Both preached that one should have pure heart and self-discipline to reach God. Both the religions propagated that to be one with God, one has to be egoless and denounce lust for worldly pleasures. अब नेक्स्ट देखते हैं वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन। स्टूडेंट्स देखिए क्वेश्चन है, यहाँ पर इसका आंसर दिया गया है, देख लीजिए। तो स्टूडेंट्स इसी के साथ हमारा सॉल्यूशन वीडियो कंप्लीट हो गया। मैंने आपको एक ही वीडियो में पूरा सॉल्यूशन दे दिया। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो लोग लाइक कर दीजिए, और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके आप प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे एजुकेशनल वीडियो लाता रहता हूँ। और स्टूडेंट्स वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप लोग अदर्स भी वीडियोस को जरूर से जरूर देख लीजिएगा। हर एक सब्जेक्ट का सेपरेट प्लेलिस्ट बना हुआ है, जैसे कि math, science, Hindi, English, S S T, okay. तो आप लोग चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन को एक बार जरूर विजिट कीजिएगा। ओके, तो हमारा सॉल्यूशन वीडियो कंप्लीट हो गया। Thanks for watching.